दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, औरत की ये चार भूख कभी भी नहीं मिटती। कौन सी वो चार भूख है, आइए जान लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखना, पसंद आए तो इसे लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना, क्योंकि आज का वीडियो Chanakya Neeti का बहुत ही अनमोल और अद्भुत ज्ञान होने वाला है। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब कहीं भी इतिहास में चंद्रगुप्त मौर्य का नाम आता है तो हमेशा दिमाग में एक चीज और आती है और वह है Chanakya Niti. Chanakya Niti विश्व की सबसे बड़ी राजनीतिक कला है। Acharya Chanakya ने जब मानव जाति को धर्म के बंधनों में जकड़े देखा तो उन्होंने सोचा कि आज मानवता को धर्म के बारे में पूरा ज्ञान देना आवश्यक है और इस तरह जन्म होता है Chanakya Niti का। दोस्तों, एक साधारण युवक चंद्रगुप्त मौर्य को राजा बना देने वाला महान राजनीतिक व अर्थशास्त्री Acharya Chanakya के द्वारा बताई गई जीवन के प्रति कुछ महत्वपूर्ण बातें आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, जीवन के इस लंबे सफर में यह सोच कर चले कि कभी भी आप पर बुरा समय आ सकता है, इसलिए ऐसे समय के लिए थोड़ा बहुत धन अवश्य बचा कर रखना चाहिए। जब भी कभी इंसान पर बुरा समय आता है तो उसके अपने भी पराये हो जाते हैं। यदि धन उसके पास हो तो वह इस समय का मुकाबला कर सकता है। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, बहुत भले बनकर जीवन नहीं व्यतीत किया जा सकता। भले और सीधे आदमी को हर कोई दबा लेता है। उसकी शराफत और ईमानदारी को लोग पागलपन समझते हैं। जैसे जंगल में सीधे पेड़ों को पहले काटा जाता है तथा टेढ़े मेढ़े पेड़ों को छोड़ दिया जाता है। इसलिए आप इतने सीधे मत बनिए कि लोग आपको लूट कर ही खा जाएं। दोस्तों, आगे Acharya Chanakya जी कहते हैं, कोई मनुष्य भले ही कितना भी सुंदर हो तथा उसका जन्म भले ही कितने बड़े घराने में हुआ हो, परंतु यदि वह पढ़ा लिखा नहीं है तो उसकी हालत उस फूल के जैसी होती है जो दिखने में तो सुंदर है परंतु सुगंध से वंचित है।
Chanakya जी कहते हैं, शस्त्रधारी कभी भी हमला कर सकता है। सींग वाले पशु कभी भी सींग मारकर जख्मी कर सकते हैं। स्त्रियाँ कभी भी झूठा लांछन लगा सकती हैं और राजघराने के लोग जरा जरा सी बात पर बिगड़ जाते हैं, इसलिए उनसे कभी भी खतरा पैदा हो सकता है। इन लोगों की दोस्ती और दुश्मनी दोनों ही बुरी हैं। दोस्तों, दक्षिणा लेने के बाद ब्राह्मण यजमान को, विद्या प्राप्त करने के बाद शिष्य गुरु को छोड़कर चले जाते हैं। यही संसार का नियम है, हर जीव जंतु और मनुष्य अपना काम होने पर छोड़ देते हैं। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, पूजा पाठ केवल एकांत में करनी चाहिए। विद्यार्थियों को इकट्ठा बैठकर पढ़ना चाहिए। मिलकर खेती करने से फसल अच्छी होती है। इसी तरह यदि बहुत सारे लोग मिलकर सब शत्रु से युद्ध करें तो उन्हें विजय प्राप्त होती है। दोस्तों, सूर्य के प्रकाश के सामने दीपक का कोई मोल नहीं है। इसी तरह अमीर आदमी को दान देने से कोई लाभ नहीं है। दान हमेशा उसी को ही दें जो गरीब हो। अपने भाइयों सगे संबंधियों के बीच छोटा बनकर रहने से कहीं अच्छा है कि आदमी जंगल में जाकर रहने लगे, जहाँ पर बड़े-बड़े हाथी एवं बाघ रहते हैं। खाने के लिए पत्ते और पीने के लिए तालाब को गंदा पानी मिले, ऐसे वातावरण में तुम्हें आत्मिक शांति मिलेगी, क्योंकि वहां आप अपने आप को छोटा नहीं समझेंगे। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, अमृत से सबको जीवन मिलता है, परंतु शिव भगवान विष पीकर भी पूजनीय होते हैं। इसलिए हर काम केवल पात्र पर निर्भर होता है। दोस्तों, आगे कहते हैं, महापापी कौन है? जो दूर से आए हुए सीधे साधे और भले प्राणी को विश्राम की जगह ना दे, जो घर आए मेहमान को खाना ना खिलाए, जो दूसरों का माल हजम कर जाए, ऐसे लोग महापापी कहलाते हैं। और दोस्तों, अंत में Acharya Chanakya जी बताते हैं, औरत हो या पुरुष, उसकी चार चीजों की भूख कभी नहीं मिटती, और वो चार चीजें हैं धन, जीवन, वासना और भोजन, इन सबके लिए मनुष्य हमेशा भूखा ही रहता है। भले ही उसे यह चीज़ें कितनी भी मिल जाएँ, लेकिन उसकी लालसा समाप्त नहीं होती है। तो मित्रों, आज का वीडियो इतना ही। आज के वीडियो में हमने आपको Acharya Chanakya जी के बहुत ही अनोखे और अद्भुत वचन बताए। चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।